लोगाइस वेलकम टू माई चैनल दोस्तों आज की इस फीडियो के अंदर मैं रिव्यू करने वाला हूँ नील ब्रिगंडी हेर ओयल का दोस्तों इस तरह से आपने इस्तमाल करना है क्या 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 दोस्तों आपको इससे बेनिफिट्स मिलेंगे और क्या दोस्तों कोई उसी बहुत ज़दा बढ़ चुकिया मतलब कि डेंडर्व बहुत ज़ादा रहने लगी है इसके सासल आपके बाल रूखे रहते हैं बेजान से लगते हैं तो दोस्तों आप इस तेल को इस्तमाल करके अपनी सबी समस्याओं को दूर कर सकते हैं लेकिन आपको ये मालूम होना इसको आपने बालों की जड़ों में अच्छे से मालिश करनी है और आपने मालिश करनी कब है ये बहुत ज़्यादा जरूरी है आपको जान लेना दोस्तों आपने बालों को धोने से पहले जब आपने बालों पे शैंपू करना है उससे आपने एक से एड़ गंटा पहले ज और लगातार जब आप इसको एक से डेड़ महीना यूज कर लेंगे तो आपको आपके बालों के अंदर जो है काफी अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा अगर दोस्तो आप इसे सही सही इस्तमाल करेंगे तभी दोस्तो आपको सही से पूरा का पूरा इसका फायदा मिल पाएगा तो तो तोड़ा इस चीज का खास तोर पर आपने ध्यान रखना है कि आपने बताये गए तरीके सही इस तेल को इस्तमाल करना है धन्यवाद, दोस्तों, मैं उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए होगी, दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली साथ जिरू शेयर करें ताकि जो लोग इस समस्याओं से जूझ रहे हैं वो सभी समस्याओं से मुक्ति पासकें